ये सारा का सारा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है आपकी किताब का और आपके टेन ईयर के भी क्वेश्चंस हैं इसमें। कहता है एक चार को हमारे पास शेयर्स इतने का था, दस रुपए का एक था और हमने फ्रेश इशू किया था कितने का, चौबीस हजार रुपए का इक्विटी, जो कि पांच रुपए वाला इक्विटी था सर, और ये क्या था, fully paid up. Calculate weighted average equity share, यानी दो क्लास के शेयर्स आ गए। <coughs> तो वेटेड एवरेज, ये जो क्वेश्चन अब मैंने बाद में बोला था देख लेंगे अभी, वही है। तीस हजार इंटू कितने आएंगे, कितने, ये दस रुपए वाला है, ध्यान देना, ये कितने वाला है, दस वाला, तो तीस हजार इंटू ट्वेल्व बाय ट्वेल्व, ठीक है, प्लस कितने हैं, चौबीस हजार। चौबीस हजार कितने महीने के लिए, छह महीने इंटू सिक्स बाय, लेकिन सर इसके अंदर कितने रुपए पेड अप है हमारा, पांच रुपए, वैल्यू हमारा कम है, यानी इसके कंपैरेटिवली ये फिफ्टी परसेंट है, ठीक है। तो हम इसको क्या करते हैं, नॉर्मली जैसे करते आए थे, <coughs> अब ये हमारा फिफ्टी परसेंट कम है, या तो ये मैं कह सकता हूं इसको मुझे डबल करना पड़ेगा, ठीक है। <coughs> चौबीस हजार, इसका एक फॉर्मूला बना देते हैं आपके लिए, बारह। चलिए ध्यान दीजिए, मैं इसको दो तरीके से कर देता हूं, जो भी आपको सूटेबल लगे वो कर लेना। ये दस वाला है और ये कितने वाला है, पांच वाला, तो इसका मतलब ये इसका हाफ है, तो लास्ट में मैं वन बाई टू कर दूंगा जितना पेड अप है, या फिर मैं लास्ट में कितना कर दूं मैं, ये दस रुपए वाला है तो ये इसका आधा ही होगा ना, ठीक है। नहीं तो आपका ऐसे क्वेश्चन में सबसे बड़ी वैल्यू जो भी बिग वैल्यू है दस है, उसको कंसीडर करिए। और मैं एक बार इसको एक बटा दो पहले समझ में आया, फिर मैं दूसरा तरीका भी कर दूंगा। एक बटा दो क्यों हुआ, क्योंकि ये इसका एक शेयर इसके बराबर है। या फिर मैं सिंपल सी बात करता हूं, मैं इसको यहां बता दूं बता दूं तो पांच बटे दस कर देता हूं, ठीक है। और इसका थोड़ा आसान तरीका, और इसको क्या कर देता हूं, ओके, यानी जो जिसका जो वैल्यू है उसमें से सबसे बड़ी वैल्यू ले लो।
और उसको बेस मान के जो ओरिजिनल शेयर है उसी के हिसाब से कन्वर्ट कर दो। तो ये कितना आ जाएगा सर, प्लस ये कितने आ जाएंगे, that is छत्तीस हजार। सर दूसरा तरीका बता दो, हम इसका क्या करते हैं, पहले बताओ ये समझ में आ गया, क्लियर है ये कैसे किया? अगर वो जितने रुपए तीन रुपए पेड अप होता तो मैं तीन बटे दस कर देता, ठीक है ना। अब इसका दूसरा तरीका कैसे करते हैं, हम वेट निकाल लेते हैं। एक मिनट, मैं कुछ फॉर्मूले बना रहा हूं, एक बार देख लेंगे। तीस हजार इंटू दस तीन लाख प्लस चौबीस हजार इंटू पाँच चौबीस हजार बारह लाख इंटू छः बटे ट्वेल्व तीन लाख बारह एक सात आठ तीन लाख तीन सौ आठ और फेस वैल्यू दस से डिवाइड कर दो। छोड़िए आप ये वाला समझ लीजिए, यही ठीक है, नहीं तो वो दूसरा थोड़ा सा ना हमारा फॉर्मूला बदल जाएगा, बाकी हम क्वेश्चन देख लेंगे। ये क्लियर है? चलिए <coughs> क्या कहता है, नेट प्रॉफिट इक्कीस बाईस, इक्कीस और बाईस का नेट प्रॉफिट कितने का है, बारह लाख। और सर नेट प्रॉफिट बाईस तेईस, इसका मतलब दो सालों का ईपीएस पूछ रहा है, कितने का है, चालीस lakh. Number of equity share outstanding इकतीस बारह दो हजार बाईस, यानी इकतीस बारह दो हजार बाईस, इकतीस बारह दो हजार बाईस किसमें आएगा बताओ? इस वाले साल में आएगा, पिछले वाले में आएगा? इकतीस बारह दो हजार बाईस, इक्कीस बाईस का पार्ट है, बाईस तेईस का पार्ट है, बाईस तेईस, क्योंकि इकतीस दिसंबर यहां है। यानी ये जो आपको डिटेल दे रहा है किसकी दे रहा है सर, इससे रिलेटेड दे रहा है, ऊपर की बात ही नहीं कर रहा है। ये समझ में आ रहा है? पहले फटाफट थोड़ा सा एक्टिव होइए, समझ आ रहा है? कहता है इस दिन तक मेरे पास जो शेयर था, शुरू से जब से था ना, वो इस दिन तक सिर्फ मेरे पास शेयर था, that is हमारे पास बीस lakh number. Okay, the company decided two bonus share, दो दो दे देंगे हर एक को, एवरी। तो बोनस शेयर कितने होंगे साहब? बोनस शेयर्स होंगे दो देंगे ना आपको, ये नंबर है, रुपीस नहीं है। पहले समझो, बोनस शेयर ही आ गया। अब इस बोनस शेयर की कैलकुलेशन कब से मानोगे इशू होगा? जिस दिन से ओरिजिनल शेयर्स होगा, ठीक है। ऐसा थोड़ी है कि आपने इस दिन पे बोनस शेयर्स अगर दिया है तो इसी दिन से बोनस मारेंगे, नहीं नहीं, आप बोनस शेयर्स कब से मांगोगे? जिस दिन से ओरिजिनल होगा। तो साहब 2021 और 2022 का ईपीएस प्रॉफिट कितना है? 12 lakh divided by number of equity share, average करेंगे, नॉर्मल शेयर 20, ये तो था उस दिन या नहीं था? पूरे साल ही रहा होगा ये, क्योंकि स्टार्टिंग से ही चल रहा है। प्लस बोनस शेयर क्या था इस दिन या नहीं था? बताइए, बोनस शेयर लेंगे या नहीं लेंगे? जितने बच्चे लाइव है कमेंट करिए फटाफट, बोनस शेयर लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा? ईपीएस बताइए, बोनस शेयर लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा? चलिए थोड़ा सा मैं क्लियरिटी कर दूं आपको। मान लेते हैं एक साल, दो साल और तीन साल। इस दिन मेरे पास शेयर था एक लाख और कंपनी ने डिसाइड किया कि इस दिन बोनस शेयर देंगे पचास हजार। तो जो ये वाला साल है, मान लेते हैं 2020, 21, 22 और ये 23 है। 23 में हमारे पास बोनस शेयर कितने मिले? 50। और ये वाला शेयर भी हमारे पास 23 में कितना होगा? एक लाख। तो 23 में मेरे पास कितना है? डेढ़ लाख। लेकिन बोनस शेयर्स का नेचर क्या है भाई? जिस दिन से ओरिजिनल था उसी दिन से बोनस शेयर काउंटिंग चालू हो जाएगा। तो 2020 में भी कितना टोटल शेयर माना जाएगा सर? 2021 में भी कितने माने जाएंगे? 22 में भी कितने माने जाएंगे? समझ में आ रही है बात आपको? तो इसका मतलब जब ये शेयर स्टार्टिंग से था, इसी पे बोनस दिया गया, तो क्या बोनस शेयर्स भी अभी माना नहीं जाएगा इसमें? 40 लाख है, ठीक है, समझ में आई बात आपको? यानी बोनस शेयर्स ओरिजिनल शेयर्स के हिसाब से माना जाएगा। तो यानी 12 लाख डिवाइडेड बाय 40 लाख, 15 था 12 था, नेट प्रॉफिट 12 लाख।
इक्कीस बाईस बाईस तेईस डिवाइडेड बाई क्या होगा, चालीस नहीं साठ, चालीस तो यही हो जाएगा ना, ये आ गया, ठीक है। देखिए पहले ये क्लियर। अब अगले साल के लिए भी निकाल ले, नेक्स्ट ईयर का यानी 2000। सर बस प्रॉफिट ही तो चेंज होगा, प्रॉफिट कितने का था, नंबर ऑफ शेयर्स वही रहेगा कितने, और बोनस शेयर भी कितने, चालीस साठ, जीरो पॉइंट डन। बताइए कोई डाउट है जी? पूछ लो किसी को डाउट है, जितने बच्चे लाइव में हैं वो भी पूछ ले, इसमें कोई डाउट है।